Hello and welcome to MM Academy. मैं हूं शशांक लखेरा और इस वीडियो में जो है हम बात करने वाले हैं वर्ल्ड की फर्स्ट वुमेन जो Climate Change की वजह से यहाँ पे सफ़र कर रही हैं। जी हाँ, इनको रिसेंटली जो है डायग्नोज किया गया है कनाडा में। आपके सामने एक मैप है जो बता रहा है कि वर्ल्ड में एयर पॉल्यूशन कितना है। अब देखो, इसको समझने के लिए जहां जहां आपको एक ग्रीन फ्लैग दिख रहा होगा ना, इसका मतलब वहां की एयर क्वालिटी जो है गुड है। इसके अलावा जहां हमको येलो दिख रहा है, इसका मतलब यह है कि यहाँ पे जो एयर क्वालिटी है वो मॉडरेट है। इसके अलावा जो ये हल्का सा ऑरेंज दिख रहा है, इसका मतलब यह है कि ये अनहेल्दी है। रेड भी अनहेल्दी है और ये ब्लू और ये पर्पल जो है ये वेरी अनहेल्दी है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मैं थोड़ा जूम आउट करता हूँ पहले, तो आपको जो है चीज़ें समझ में आएंगी। अब अगर हम जूम इन करें इंडिया की तरफ, तो इंडिया में अगर आप देखोगे तो ये सिटीज़ हमको देखने को मिल रही हैं। प्राइमरली अगर हम थोड़ा दिल्ली की तरफ फोकस करें तो आज के समय दिल्ली की जो स्थिति है वो बहुत ज़्यादा ख़राब है। यहाँ पे देखो तो 997 हैजर्ड कंडीशंस में जो है हमको चीज़ें देखने को मिल रही हैं। पीएम 2.5, पीएम 10, तो वहाँ पे जो बहुत सारी प्लेसेस हैं उनका अगर आप एयर क्वालिटी इंडेक्स देखोगे तो वो जो है आज के समय बहुत ज़्यादा ही खराब कंडीशन में। नाउ अब अगर हम बात करें कनाडा की, तो कनाडा जो है आपको मिलेगा यहाँ पे, बेसिकली ये है नॉर्थ अमेरिका और यहीं पे आपको मिलेगा कनाडा। तो कनाडा की अभी की स्थिति जो है काफ़ी ठीक है, लेकिन फिर भी लेकिन दो प्लेसेस आपको ऐसी दिख रही होंगी वहां का जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो काफी अनहेल्दी है। और देखो, ये सिर्फ किसी एक देश की बात नहीं है, पूरी दुनिया आज के समय जो है यहाँ पे Climate Change पे फोकस कर रही है। हाल ही में कोप 26 पे मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया था, Climate Change कितना बड़ा इशू है कि इसके लिए अलग से एक मीटिंग रखी जाती है जिसमें वर्ल्ड के टॉप लीडर्स जो है यहाँ पे जाते हैं और यहाँ पे समिट होती है और अपनी अपनी बातें यहाँ पे रखते हैं कि हम कितना कार्बन एमिशन को यहाँ पे कम कर पाएंगे। और रिसेंटली ग्लासगो में कोप 26 की मीटिंग हुई, इसमें मैंने एक डिटेल वीडियो भी बनाया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यहाँ पे प्लेज किया कि हम 2070 तक हो जाएंगे नेट जीरो। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पंच अमृत की यहाँ पे बात की गई थी, मतलब फाइव इंपॉर्टेंट जो प्लेजेस हैं वो यहाँ पे बताए थे पीएम मोदी ने, और इस वीडियो को काफी लोगों ने यहाँ पे देखा था। अब ये बात तो हो गई भारत की, लेकिन अगर बात करें दूसरे देश की तो, तो दूसरे देशों ने यहाँ पे ये कहा था कि 2050 तक हम नेट जीरो जो है हो जाएंगे। लेकिन अगर मैं बात करूं CO2 emissions की, तो ये global disparity in carbon footprints है। यहाँ पे अगर आप देखोगे ये ग्राफ यहाँ पे ये बताता है कि कौन सा देश कितना एमिशन करता है CO2 का। देखो सिंपल सी बात है, जिस देश की जितनी बड़ी इकोनॉमी होगी वहां पे उतना ज्यादा बिजनेस होगा, उतनी ज्यादा जो है यहाँ पे फैक्ट्रीज भी होंगी, उतनी ज्यादा यहाँ पे पावर की भी जरूरत पड़ेगी। अमेरिका की सबसे बड़ी इकोनॉमी आपको देखने को मिलेगी, 14.95 टन जो है कार्बन एमिशन करता है अमेरिका। सेकंड नंबर पे आता है कनाडा, फिर आता है साउथ कोरिया।
वहीं इन सब देशों के मुकाबले अगर आप भारत को देखोगे तो भारत जो है आपको काफी नीचे देखने को मिलेगा। लेकिन इंडिया ने पेरिस एग्रीमेंट को काफी हद तक जो है यहाँ पे सीरियसली फॉलो किया है। भारत का जो CO2 emission है वो इन सब देशों के मुकाबले आपको काफी कम देखने को मिलेगा। और जिस तरीके से दुनिया भर में CO2 का एमिशन हो रहा है, उसी के चलते फर्स्ट वुमेन जो है कनाडा में यहाँ पे डायग्नोज करी गई है और इसके रिगार्डिंग आपको आर्टिकल भी देखने को मिलेगा। यह आर्टिकल इंडिया टुडे का है। Canadian women first in the world to be diagnosed as suffering from climate change. तो वर्ल्ड की फर्स्ट वुमेन को जो है यहाँ पे डायग्नोज किया गया है कनाडा में, जो सफर कर रही है Climate Change की वजह से। मतलब जो भी इनको प्रॉब्लम है वो सिर्फ और सिर्फ हो रही है Climate Change की वजह से। और ये जो टॉपिक है इसको वर्ल्ड वाइड मीडिया जो है यहाँ पे कवर कर रहा है। दिखने लगे हैं जलवायु परिवर्तन के घातक नतीजे, सामने आई पहली मरीज नहीं ले पा रही है सांस। तो एक्चुअल में क्या है ये पूरा इशू, काफी कुछ जो है हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। उसके पहले just go to Google Play Store, download M M Academy app. आपको क्या करना है, एम एम अकेडमी ऐप को डाउनलोड करना है, फिर आपको यहाँ पे साइन अप करना है। आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे। फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी जो है डाउनलोड कर सकते हो। नाउ दुनिया भर में Climate Change एक सबसे बड़ा इशू है, इसके लिए अलग से एक मीटिंग होती है, UNFCCC, United Nation Framework on Climate Change. और अब Climate Change की जो नेगेटिव साइड है वो हमको दिखने लगी है पूरी दुनिया भर में। और यहाँ पे ये क्लेम किया जा रहा है कि जो जर्म्स यहाँ पे पेशेंट में पाए गए हैं वो सब Climate Change की वजह से हैं। एयर क्वालिटी जो इंडेक्स है वो यहाँ पे खराब हो गया। इसके बाद जो सीरियस प्रॉब्लम्स हैं ह्यूमन बॉडी में वो यहाँ पे दिखने लगे। कनाडा में ना जून में यहाँ पे वर्स्ट heatwave हमको देखने को मिली थी। इसकी वजह से फॉरेस्ट फायर हुआ, स्मोक हुआ, जिसकी वजह से जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो यहाँ पे बहुत ज्यादा जो है खराब हो गया। और जो डॉक्टर हैं जिन्होंने यहाँ पे उनको चेक किया, उन्होंने यहाँ पे ये कहा कि पेशेंट में जो सिम्टम्स हमको देखने को मिल रहे हैं ये ट्रीट करना कोई एक सॉल्यूशन नहीं है। हमको जो है इसके पीछे के रीजन को यहाँ पे फाइंड करना चाहिए और उसको यहाँ पे सॉल्व करना चाहिए। मेनली जो इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो Climate Change का है। और देखो ये सिर्फ कनाडा की बात नहीं है, दुनिया भर में पहले भी बहुत सारी डेथ्स देखी गई हैं। अगर मैं बात करूं कोलंबिया की, तो कोलंबिया में जून में 500 पीपल्स की जो है यहाँ पे डेथ हुई थी हीट की वजह से। यही नहीं, अमेरिका में भी करीब 100 से ज्यादा लोग यहाँ पे मरे थे हीट स्ट्रोक की वजह से। ये बात तो हो गई यूएसए कनाडा की, लेकिन अगर हम बात करें भारत की तो भारत का जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है ना, स्टबल बर्निंग होती है हरियाणा में, तो दिल्ली का जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो यहाँ पे खराब हो जाता है। इसके अलावा जब इंडिया में दिवाली सेलिब्रेशन होता है तो बहुत सारे फायर क्रैकर्स को जो यहाँ पे बर्न किया जाता है, जिसकी वजह से एयर क्वालिटी जो इंडेक्स है वो यहाँ पे खराब हो जाता है। इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने हर बार यहाँ पे लॉ बनाए हैं। एक आर्टिकल मैं आपको दिखाता हूँ लाइव लॉ डॉट इन का।
Delhi air quality crisis, important Supreme Court orders on fire cracker and stubble burning. Air quality index में दिल्ली हमेशा हमको हैजर्ड कैटेगरीज में यहाँ पे देखने को मिलता है। अगर आप गूगल में अभी यहाँ पे सर्च करोगे एयर क्वालिटी इंडेक्स दिल्ली, तो आपको बहुत सारी जगहों का जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो बहुत ज्यादा ही खराब मिलेगा। इनफैक्ट मैं कहूंगा कि वो हैजर्ड कंडीशन में आपको देखने को मिलेगा। 2016 में भी सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे ये कहा कि क्रैकर्स का जो स्टॉक होता है, इसके अलावा जो नए लाइसेंस हैं वो यहाँ पे नहीं दिए जाएंगे और क्रैकर्स को जो है यहाँ पे बैन कर दिया था। और 2021 में भी सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे यही कहा था कि फायर क्रैकर्स जो है यहाँ पे दिल्ली में बैन होंगे, क्योंकि दिल्ली एनसीआर रीजन का अगर आप एयर क्वालिटी इंडेक्स देखोगे तो वो बहुत ज्यादा ही पुअर है। और एट लास्ट मैं यहाँ पे ये कहूंगा कि एक तरफ अभी भी कोविड नाइनटीन यहाँ पे चल रहा है, कोविड नाइनटीन खत्म नहीं हुआ। इसके बाद दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट इशू है वो है Climate Change. Climate Change की वजह से दुनिया भर में हमको बहुत सारी डेथ्स पहले भी देखने को मिली है और अभी भी देखने को मिल रही है। तो अंत में आप अपने ओपिनियन जो है कमेंट बॉक्स में यहाँ पे कमेंट कर सकते हो। इसी के साथ ये था इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।